आज का One Piece का एपिसोड उतना खास नहीं था जितना मतलब लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे बिकॉज़ पिछला एपिसोड बहुत कमाल का था, उससे पिछला वाला भी बहुत कमाल का था। लेकिन अगर हम लोग बात करें आज के एपिसोड की तो आज का एपिसोड उतना ज़्यादा कमाल का नहीं था बिकॉज़ यहाँ पर लूफी वर्सेस काइडो के फाइट से ज़्यादा ओनिगाशिमा के अंदर के माहौल को दिखाया गया बिकॉज़ चारों तरफ़ आग फैला हुआ है, कैसे करके निकलेंगे, वो सारी चीज़ें दिखाई गई हैं। और बहुत सारे लोगों को स्लो पेसिंग भी लग सकता है, लेकिन मैं उन्हें जानकारी के लिए बता दूं कि जिस तरह से One Piece का इतिहास रहा है, कभी भी बहुत ही रेयर मोमेंट्स आजकल रहता है वानो आर्क में जब वो पूरे चैप्टर को अडेप्ट करता है, और इस बार इसने पूरे चैप्टर को अडेप्ट किया तो हम इसको स्लो पेसिंग में नहीं कह सकते। एक्चुअली में ओडा ने वो चैप्टर ही लिखा था भाई, आधा से ज़्यादा टाइम ओनिगाशिमा के अंदर के चीज़ों के ऊपर फोकस किया गया था, एंड इसी वजह से ये एपिसोड उसको अडेप्ट करते हुए हमें वो सारी चीज़ें देखने को मिलती है। वैसे इस एपिसोड के एंड में लूफी हमें बहुत बड़ा काम करता हुआ नजर आता है। आई I mean mean, वो लास्ट में देखना वो बिजली को पकड़ लेता है और वो फेंकता है कि नहीं फेंकता है वो चीज़ नहीं दिखाया गया, लेकिन मैं जानकारी के लिए बता दूं कि वो उस बिजली को पकड़ के फेंकेगा भी। एंड ये सारी चीज़ें नीका वाली पावर प्रोवाइड करती है। भाई बंदा इमेजिनेशन से क्या क्या नहीं कर सकता, देख रहे हो क्या घमासान लड़ाई चल रहा है। यहाँ पर वो जो राइजू वाला जो चीज़ दिखाया गया था, जब मांगा में मैंने पढ़ा था मुझे वो कुछ खास पसंद नहीं आया था, लेकिन एक रीज़न दिया है किस तरीके से यार आग को बुझाया जाएगा। मैं जब मांगा पढ़ रहा था उस वक्त अगर मैं बताऊं तो मेरे को पढ़ते टाइम ऐसा लगा था कि यार अगर राइजू को ओडा मार दें, एक डेथ कैरेक्टर दिखा दे, तो वो वाला चीज़ ज़्यादा मज़ा आता। लेकिन यार ये पानी से वो जिस तरीके से ये सारी चीज़ें दिखाई गई, बुझ गया और कोई भी कैरेक्टर को नुकसान नहीं हुआ उस आग से, वो उतना ज़्यादा मज़ा नहीं देता है। बजाय इसके राइजू खुद को सेक्रीफाइस कर देता पूरे ओनिगाशिमा के अंदर के लोगों को बचाने के लिए, तो वो और ज़्यादा मज़ा आता, ऐसा मेरे को लगा था जब मांगा रीड किया था। बट हम उसमें ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, ये मेरे पर्सनल विचार है। एंड मेन मोमेंट था लूफी का उस बिजली को पकड़ना, लेकिन वो जो टू बी कंटिन्यूड के बाद ये पता चलता है ये लोग नेक्स्ट एपिसोड में फिलर लाने वाले हैं, एंड वो एपिसोड देखो ना देखो कोई फायदा नहीं है। शायद हो सकता है ये लोग फाइनल फाइट के लिए एनिमेशन के लिए वो टाइम लेना चाहते हैं, बट मुझे एग्जैक्ट रीजन नहीं पता। अगर किसी को पता है तो कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। इस एपिसोड को मैं रेटिंग देना चाहूँगा 7.5 आउट ऑफ 10, बिकॉज ठीक ही था, उतना बुरा नहीं था। एंड तुम सबका क्या मानना है मुझे कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। और कुछ पूछना है तो वो भी पूछ सकते हो। साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना, और हाँ इस वीडियो को लाइक मारो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।